Hello students, very very good evening to all of you बच्चों। सो वी मेट अगेन। तो हम लोग मिल गए हैं अनअकैडमी, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, नंबर वन लर्निंग प्लेटफॉर्म है, ठीक है। उसके number one channel let's crack NEET UG पर। ये मेरा फ्रेंड है मिंकू, मिंकू भी हेलो कह रहा है। चलिए बच्चों फटाफट ज्वाइन करिए। यस it is, ये कोई वो Unacademy Learning App वाला क्विज नहीं है, ये नॉर्मल क्वेश्चंस हैं इकोलॉजी के जो मैं करवाने वाली हूँ, ठीक है। चलिए channel let's crack NEET UG पर बायोलॉजी एजुकेटर हूँ अनअकैडमी पर, जल्दी से जल्दी चैनल को Subscribe करें। दूसरी बात बच्चों, मेरा नाम है Dr. Meetu Bhawnani, by profession मैं एक डेंटल सर्जन हूँ, प्रैक्टिसिंग डॉक्टर हूँ। सात साल का मेरे पास एक्सपीरियंस है और ये मेरा टेलीग्राम है, ये मेरा टेलीग्राम लिंक है जो आप ज्वाइन कर लीजिए यूट्यूब एंड स्पेशल क्लासेस के sessions के लिए, ठीक है बच्चों। चलिए ज्वाइन फास्ट, ठीक है। Unacademy Learning App वाला क्विज नहीं है, नॉर्मल क्वेश्चंस करेंगे हम लोग इकोलॉजी के, ठीक है बच्चों। मैंने बेस्ट थर्टी क्वेश्चंस निकाले हैं इकोलॉजी के, ठीक है, ओके। चलिए मेरे साथ जुड़ने के लिए बच्चों आपको Unacademy Learning App को इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में और लेना है neet ug का प्लस का Subscription, जो कि एक साल का और दो साल का बहुत बेस्ट होता है। और कोड अप्लाई करना है MB10। कोड कौन सा अप्लाई करना है? MB10, जिससे कि आप मेरे पर्सनल प्लस के बैच में भी आ जाओगे और आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा, ठीक है बच्चों। Is it clear? Hello to all, very very good evening to all of you बच्चों, कैसे हो? ये हमारा रोज रात में आठ बजे इसी चैनल पे आने वाला बैच कोर्स है, ठीक है। Batch course for class twelfth NEET 2021 2022। तो बच्चों देखो, Subscription आप जल्दी से जल्दी लीजिए, क्योंकि अब नेक्स्ट टाइम ना तो ट्वेल्थ के बोर्ड्स देरी पे होंगे और ना ही neet का exam देरी से होगा, ठीक है। The doctors and the team is trying our best, everybody is trying best in the medical field कि कोरोना की वैक्सीन आ जाए, ठीक है। लेकिन अब वो आएगी नहीं आएगी, it is not very sure कि कब तक आएगी, ठीक है। आएगी, आएगी तो ज़रूर, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इस बार अगर exam पोस्टपोन हुआ है और इस बार सब बोर्ड के exam नहीं हुए तो अब अगली बार भी ऐसा होगा। अब हो गया ना neet का exam ट्वेंटी ट्वेंटी, तो ये मान के मत चलिए, जो अटके हुए exam है वो भी अब हो जाएंगे, ये मान के मत चलिए। तो एक बार ध्यान रखना कि जो भी exam आने वाले हैं वो अब बिल्कुल टाइम पर ही होंगे, ठीक है। Getting my point?
बेटा ये Unacademy Learning App वाला क्विज नहीं है, that's why I am not providing code. अगर ये वो वाला होता तो मैं आपको कोड प्रोवाइड कर चुकी होती। मेगा एमसीक्यूज टेस्ट है, complete unit of ecology class twelfth, major thirty questions करेंगे हम लोग। कल जो आठ बजे वाला कोर्स आएगा उसमें बायोटेक्नोलॉजी का मेगा एमसीक्यूज होगा और उसके बाद पूरा रिप्रोडक्शन यूनिट का कोर्स होगा। एटलीस्ट हम लोग फिफ्टी क्वेश्चंस करेंगे। अगर रिप्रोडक्शन में कम लगेंगे तो हम लोग क्वेश्चंस को एक बार और करेंगे, ठीक है, पर क्वेश्चंस पे पकड़ आपकी होनी चाहिए। तो ये अभी दो से तीन दिन एमसीक्यू सेशन हो जाए, जो चैप्टर की थ्योरी पढ़ ली है उसके एमसीक्यूज कराकर मुझे एक वो हो जाए कि हाँ भाई भाई बच्चों का ये हो गया है, then we will properly start with the genetics. Okay, और कल मैं आप लोगों के लिए एक और बहुत अच्छा सेशन ला रही हूं, वो मैं नहीं बताऊंगी आप लोगों को, थोड़ा सरप्राइज रखो, ठीक है ना। वो मैं टेलीग्राम पे रात में बताऊंगी या फिर उसे रात में भी नहीं बताऊंगी, उसको सुबह बताऊंगी, क्योंकि वो सेशन वैसे भी दिन में है, तो एटलीस्ट चार से छह घंटे पहले मैं उसके बारे में बता दूंगी, ठीक है। चलो चलिए क्विज को स्टार्ट करते हैं। Question number one, competition results in, competition results in, please tell me the answer. Join fast बच्चों, जल्दी जल्दी ज्वाइन करिए। बेटा इलेवेंथ भी मैं जल्दी स्टार्ट कर दूंगी, ट्वेल्थ तो हमारी चली रही है, ट्वेल्थ तो हमारी फटाफट हो जाएगी, मुझे लगता है ट्वेल्थ का तो हम लोग पता नहीं कितनी बार रिविजन कर लेंगे, इलेवेंथ भी कर लूंगी, ठीक है। क्या होगा बच्चों इसका? हम्म, कंपटीशन रिजल्ट्स इन, कंपटीशन क्या करवाएगा? Extinction, mutation, larger number of species या सिम्बायोसिस? हम्म, भाई अगर कंपटीशन हो रहा है तो कोई ना कोई मरेगा ना, तो एक्सटिंक्शन, ठीक है। चलो, population of an insect species increases explosively during rainy season. It disappears at the end of the season due to death of food plants at the end of rainy season, J-shaped growth curve, increase in predator population या S-shaped growth curve. Hmm. बेटा ये Unacademy Learning App पर नहीं है क्विज, तो आपको स्क्रीन देख के समझ में आ रही होगी, तो यहीं अटेम्प्ट करो। क्या होगा? हम्म, किसको इंडिकेट कर रहा है? हम्म, कौन सा वाला बेस्ट आंसर होगा भाई? ये एक्चुअली ये कह रहा है कि पहले तो चीजें एक्सप्लोसिवली बढ़ी, फिर एकदम एंड हो गई। हम्म, ठीक है, या तो ये ये कह सकता है, या फिर ये ये कह रहा है कि ये बढ़ती गई बढ़ती गई फिर सब डिसअपियर हो गई, तो किस पे होगा? हम्म, देखो ऐसे तो अगर लास्ट में मर रहा है तो प्रिडेटर पॉपुलेशन भी बढ़ सकता है, ठीक है, पर इसका बेस्ट आंसर होगा जे शेप्ड ग्रोथ कर्व, ठीक है। Now interaction of species with the environment is known as, interaction of species with the environment, जैसे डॉग की स्पीशीज है वो अगर एनवायरनमेंट के साथ इंटरैक्ट करेगी तो उसको आप क्या बोलोगे, बताओ। हम्म, बताइए क्या होगा थर्ड का? Interaction of species with the environment पूछा है बच्चों। हम्म, नहीं क्विज नहीं है, बताइए कौन सा बेस्ट आंसर होगा इसका? सी नहीं हो सकता क्या? इकोसिस्टम तो ओवरऑल एक ऑर्गेनिज्म का इंटरैक्शन बोल रहा है, यहां पर मैं स्पीशीज का बोल रही हूं तो साइनिकोलॉजी होगा। चलो, Quercus species are dominant component in, hmm, Quercus species are dominant component in, बताओ। क्वार्कस स्पीशीज डोमिनेंट कंपोनेंट किसमें? अल्पाइन, स्क्रब, टेम्परेट डेसिडियस या ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट? इसका सिंपल आंसर है, नहीं याद हो डायरेक्ट देख लीजिए, temperate deciduous forest. Now one species is harmed, ठीक है, and other is unaffected, the interaction is, बताओ।
अगर आप आंसर चैट बॉक्स में लिख रहे हो ना तो क्वेश्चन भी लिखो, जैसे मुझे भी तो पता चले कि आपको कितने कितने लोग सही आंसर कर रहे हो और कितने गलत। आप ए सी डी ई लगाते जा रहे हो, ऐसे मत करो। अगर आप क्वेश्चन फाइव लिख रहे हो तो फाइव लिखो और उसके सामने उसका ऑप्शन लिखो, भाई मुझे पता तो चले कि आप कितना सही जा रहे हो और नहीं जा रहे हो। हम्म, सारे बच्चे आंसर करो। इसका क्या होगा कि एक को तो हार्म और दूसरे को कोई मतलब ही नहीं है, अमेंसलिज्म। ठीक है, right question then answer. Cuscuta is an example of, hmm, बताओ, Cuscuta is an example of, right question then answer. जैसे अभी सिक्स पूछा गया तो सिक्स के सामने उसका ऑप्शन लिखो, बताओ क्या होगा। Cuscuta is an example of endo अंदर, प्रीडेशन मार रहा है, ब्रूड पैरासिटिज्म दूसरों के ऑफस्प्रिंग्स के साथ छोड़ रहा है, या फिर ectoparasitism. It is ectoparasitism, बाहर से बैठकर नरिशमेंट खींचता है होस्ट से और नुकसान पहुंचाता है। A sedentary sea anemone gets attached to the shell lining of hermit crab. The association is, बताइए सेवन का। हम्म, कौन सा वाला होगा उसमें? यस, सिंपल, कमेंसलिज्म। चलिए, a biologist studied the population of rats in a barn. He found the average natality was 250, ठीक है, मतलब, अ, बर्थ का 250, मॉर्टेलिटी डेथ का 240, इमिग्रेशन जो लोग बाहर से आ रहे हैं 20, इमाइग्रेशन जो इधर से बाहर जा रहे हैं, the net increase in population. बच्चों आ जाओ यार, इतने कम बच्चे कैसे हो? वैसे तो आप लोग बहुत सारे बच्चे आ जाते हो सेशन में, आज इतने कम बच्चे क्यों हो? टेलीग्राम पे आपको वो नहीं मिला पोस्ट?
हम्म, क्या होगा इसका? अगर आप इसका कैलकुलेशन करते हो ना कि भाई बर्थ रेट, फिर डेथ रेट, फिर इसकी नेटिलिटी मॉर्टेलिटी, हमारे पास जो फॉर्मूला है इसका क्या होगा? हम्म, जीरो आएगा। चलो, the removal of keystone species will affect, the removal of keystone species will affect, किसको इफेक्ट करेगा? प्रोड्यूसर को, डिकम्पोजर को, इकोसिस्टम को या फिर कंज्यूमर को? डायरेक्ट किसको कर देगा? हम्म, इकोसिस्टम को। ये सारा कुछ पढ़ाया हुआ है बच्चों, सब पढ़ाया हुआ है। सिर्फ इकोलॉजी का मैंने कहा था कि एक बार और क्वेश्चन कराऊंगी, इसलिए क्वेश्चंस करा रही हूँ। Plant species having a wide range of genetic distribution evolve into local population is known as, बताओ टेन का बताओ क्या होगा? लोकल जहां पर भी वर्ड आ जाता ना है, लोकल वर्ड, हम्म, लोकल वर्ड जहां पर भी आता है ना, evolve into a local population पूछा है बच्चों। बायोम में क्या और चीजें नहीं आती क्या? हम्म, बायोम में और कुछ आता ही नहीं है, सिर्फ प्लांट स्पीशीज आती हैं। सिर्फ प्लांट स्पीशीज जब आप एक पर्टिकुलर एरिया में देख रहे हो, किसी एक चीज को उठा रहे हो, तो क्या होगा इसका? हम्म, ए नहीं हो सकता क्या? हम्म, ए नहीं हो सकता, इकोटाइप नहीं हो सकता? बोलो, अपनी मर्जी से कुछ भी ऑप्शन लग रहे हैं, बताओ। प्लांट स्पीशीज है having a wide range of genetic distribution पूछा गया है। हम्म, इकोटाइप हो सकता है, पॉपुलेशन वर्ड तो नहीं फिट बैठेगा, ठीक है। बायो में आप और अदर कंडीशंस भी उठाते हो। हम्म, क्या होना चाहिए इसका बेस्ट आंसर क्या होना चाहिए बताओ? इकोटाइप होगा, पॉपुलेशन होगा, इकोसिस्टम होगा या बायोम? बायोम और इकोटाइप में ज्यादा बेस्ट आंसर कौन सा होगा? हम्म, अभी फिर कुछ बच्चे इकोटाइप भी लिख रहे हैं।
हम्म, इसका पढ़ो एक बार, अपनी बुक खोलो एनसीईआरटी की और पढ़ो इसको। हम्म, देखो जहाँ पर भी हम लोग जेनेटिक डाइवर्सिटी के बारे में बात करते हैं ना, हम बायोम में सारे ऑर्गेनिजम्स को कंसिडर करके चल रहे हैं। इकोसिस्टम की तो ये डेफिनेशन ही नहीं, पता नहीं कैसे इकोसिस्टम लगा रहे हो आप लोग। इकोटाइप बेस्ट आंसर है, इकोटाइप। चलो, to which of the following interaction both partners are adversely affected, बताइए। एक बार आप इकोटाइप का पढ़ के आना, मैं कल बताऊँगी इसके बारे में, एक बार खुद भी सर्च करो। हम्म, इसको सर्च करो। मैंने कहा सबसे बेस्ट आंसर इकोटाइप होगा, बायोम भी हो सकता है, ठीक है। बताइए 11 का बताइए। दोनों पार्टनर खतरनाक अफेक्ट होंगे, प्रिडेशन में, पैरासिटिज्म में, म्यूटेशन में। भाई म्यूटेशन तो ऑड वन आउट आंसर है, तो हो ही नहीं सकता। कंपटीशन में होता है ना, क्योंकि दोनों को कहीं ना कहीं किसी कंपटीशन में मरना है। चलो, which pair is mismatched? Tundra permafrost, savanna acacia trees, prairie epiphytes and coniferous forest, मतलब एवरग्रीन ट्रीज। हम्म, मिसमैच्ड पेयर कौन सा है, मैच कौन सा नहीं कर रहा है? क्वेश्चन लिखिए, उसके बाद उसका आंसर लिखिए। जैसे आपका जो भी नाम है उसके सामने लिखिए 12, देन पुट द आंसर। मैं देखूँ ना कौन कैसा आंसर कर रहा है। हम्म, मिसमैच्ड कौन सा होगा? सवाना में अकेशिया ट्रीज होते हैं, प्रेरी में एपीफाइट्स होते हैं, दैट हेलोफाइट्स टाइप का, एवरग्रीन ट्रीज होते हैं। मिसमैच्ड पेयर किसका होगा? ए का। Lichen is a pioneer in succession. Lichen is pioneer in succession. किसमें? पायोनीर इन सक्सेशन, बस स्टार्ट ही हुआ है कहां पर? लाइकन आपका मोस्टली किधर ग्रो करना पसंद करेगा? रॉक के ऊपर, ठीक है, भले ही एटमॉस्फेयर और एयर कुछ भी नहीं है। बेटा ये जो सेशन है रोज 8 बजे आता है ट्वेल्थ का, इलेवेंथ का मैं अभी लेना स्टार्ट कर दूँगी, मैं उसके बारे में अपडेशंस कर दूँगी। Lichen, L for lichen, L for lithosphere, ठीक है। चलो, detritus food chain begins with, बेटा बेस्ट आंसर इको टाइप है, उसको देखना है एक बार अच्छे से, बायोम भी हो सकता है पर बेस्ट इको टाइप है, ये कह रही हूं मैं। हम्म, detritus food chain begins, bacteria, virus, protozoa, algae, किससे बिगिन होगा? अगर फंजाई होता तो हम फंजाई लगाते, बैक्टीरिया, ठीक है। Highest annual productivity occurs in, highest annual productivity, पूरा साल का अगर प्रोडक्शन निकालें तो किधर एरिया में सबसे ज्यादा होगा बताइए? 15 का क्या होगा? Okay, I am so sorry, इसके दो ऑप्शन बिल्कुल सेम हो रहे हैं। हाँ ये एक्चुअली, हाँ सेम है, सेम है। अगर ये दोनों सेम भी हैं तब भी कौन सा बेस्ट आंसर होगा? हाँ ये दोनों सेम हो गए हैं, बताइए कौन सा बेस्ट आंसर होगा? हम्म, है ना, जैसे ट्रॉपिकल और डेसिडियस है ना, तो आप इसको बताइए अब कौन सा होगा? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होगा ना, तो हम लोग ए पे चले जाएंगे। Which has the highest value in grassland? Which has the highest value in grassland? Net production की, ग्रॉस प्रोडक्शन की, हम्म, नेट प्रोडक्शन की, ग्रॉस प्रोडक्शन की, सेकेंडरी प्रोडक्शन की या फिर टर्शियरी। कोई भी ग्रासलैंड है उसमें प्लांट उगे हुए हैं तो वो जो सबसे पहले चीज बनाएगा वही हाईएस्ट हो गए, क्योंकि एनपीपी तो क्या हो जाएगा आपका, कम हो जाएगा ना, क्योंकि GPP minus R NPP, secondary तो कंज्यूमर में है, टर्शियरी उसके बाद भी है, तो ग्रॉस प्रोडक्शन, ठीक है। Slow rate of decomposition of fallen logs due to, कोई भी फॉलन पत्ती या लॉग टुकड़ा गिर चुका है उसमें धीरे धीरे डिकम्पोजिशन हो रहा है, क्यों? क्यों बच्चों? हम्म, क्योंकि वहां पर नाइट्रोजन बहुत कम है, एनारोबिक बहुत कम है, लो सेलुलर या लो मॉइस्चर कंटेंट कम है। देखो जहां पर अच्छा वार्म ह्यूमिड मॉइस्चर होगा ना, वहां पर फंगस बैक्टीरिया का जो इन्वॉल्वमेंट है वो काफी अच्छा होगा, काफी क्या होगा, अच्छा होगा। लेकिन चूंकि मॉइस्चर कंटेंट कम है तो डिकम्पोजिशन रेट क्या हो जाएगा, गिर जाएगा, तो इसका बेस्ट आंसर फोर्थ होगा, ठीक है।
Trophic levels in ecosystem are formed by, भाई ये आपके ट्रॉफिक लेवल्स होते हैं ना, ये बनते किससे हैं, मतलब इनका स्टार्टिंग पॉइंट आप क्या डिफाइन करना चाहते हो? ट्रॉफिक लेवल सिर्फ बैक्टीरिया के बने हुए रहते हैं, सिर्फ प्लांट्स ही प्लांट्स आते हैं, सिर्फ हर्बीवोर्स आते हैं, या वो मेंबर्स आते हैं जो एक दूसरे से लिंक्ड रहते हैं? हम्म? कौन से होंगे? इसमें ये नहीं पूछा स्टार्ट किससे होता है, बने हुए किसके हैं, food chain. Which one occupy more than one trophic level in a pond ecosystem? एक पॉन्ड में इकोसिस्टम है, ठीक है, तो एक से ज्यादा ट्रॉफिक लेवल में कौन सा ऑर्गेनिज्म आएगा? बेटा आपको एम्स का मिल तो सकता है, हम्म, बताइए 19 का, which one occupy more than one trophic level in a pond ecosystem? Zooplankton, phytoplankton, fish या फिर फ्रॉग? हम्म, फ्रॉग दो टाइप के इकोसिस्टम पॉन्ड में आ सकता है। Mass of living matter at trophic level in an area at any time, ठीक है, ये ट्रॉफिक लेवल है, ये एक लिविंग मैटर है, इस पर्टिकुलर एरिया, इस पर्टिकुलर टाइम में आप उसे क्या कहना पसंद करोगे? हम्म, बच्चे ज्वाइन होते हैं लेकिन लेट हो जाते हो आप लोग, काफी सारे क्वेश्चन छूट जाते हैं, ठीक है, 10 मोर क्वेश्चन, पीछे का रिकॉर्डेड पूरा देख लेना। हम्म, क्या कहोगे उसको बेटा? हम्म, humus, standing state, standing crop या फिर डेट्राइटस। भाई कॉमन सेंस की बात है, ह्यूमस और डेट्राइटस तो किसी भी कंडीशन में नहीं हो सकता, तो फिर क्या होगा? स्टैंडिंग स्टेट होगा या स्टैंडिंग क्रॉप होगा? यस इट इज, कौन सा वाला? Yes it is standing crop. The second stage of hydrosphere is occupied by plants like, second stage of hydrosphere, जैसे हम लोग लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, मीजोस्फीयर करते हैं ना, तो सक्सेशन में second stage of hydrosphere is occupied by plants like azolla, Salix, Typha या फिर Vallisneria. It is Vallisneria. If you don't know, directly learn this. Natural reservoir of phosphorus, it is very easy. Sea water, animal bone, fossil या फिर रॉक। आपको अगर एक फॉस्फोरस साइकिल भी पूछी जाती है तो आप क्या कहते हो कि भाई सॉइल में आपका, सॉरी रॉक में फॉस्फोरस है, फिर उसकी सॉइल बन गई, ठीक है, आपने उसको प्लांट उगाए तो वो प्लांट में चले गए, फिर प्लांट से वो एनिमल्स में चले गए, ठीक है, एनिमल्स और प्लांट मर गए तो वो डिकम्पोजर्स में आ गए। तो डिकम्पोजर्स का आपको बहुत अच्छे से पता है कि फिर डिकम्पोजर्स सॉइल में आ गए, ठीक है।
तो इसका क्या होगा? इसका तो रॉक होगा, बाकी तीनों ऑड वन आउट हो जाएंगे। ठीक है, GPP, that is gross primary productivity, is the rate of production of dash during photosynthesis. जब जीपीपी बन रहा है, जैसे ये एक प्लांट है, ठीक है, ये इस पर्टिकुलर एरिया में है और ये प्लांट सनलाइट की प्रेजेंस में फोटोसिंथेसिस कर रहा है, तो ये जीपीपी बना रहा है। तो ये जीपीपी में क्या बना रहा है बच्चों? हम्म, ये जीपीपी में क्या बना रहा है? हम्म, ऑक्सीजन तो छोड़ रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहा है, क्लोरोफिल उसकी लीफ के थाइलोकॉइड्स में है, यहां पर ऑर्गेनिक मैटर बना रहा है ना, बायोमास बना रहा है, फूड बना रहा है। ठीक है, for sedimentary type of biogeochemical cycle the reservoir is, अगर आपको गैशियस चलानी है तो फलाना फलाना होगा बायोजियोकेमिकल, लेकिन अगर आपको sedimentary type of biogeochemical cycle चलानी है तो किस तरीके की रिजर्वियर होना चाहिए? एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर को तो गैशियस हो जाएगी, वाटर होगा तो हाइड्रोलॉजिकल हो जाएगी, लिविंग ऑर्गेनिज्म तो हर साइकिल में आएंगे। Earth crust, lithosphere, that is rock, और इस सेडिमेंट्री में आपकी फॉस्फोरस एंड आपकी सल्फर साइकिल आ जाएगी। Hot spots of biodiversity are, hot spots of biodiversity are, hmm, क्या होते हैं hotspot biodiversity? Area of earth containing many endemic species, species serves as proxy for entire community in particular species, species in particular niche, species diversity at particular area. बताइए कौन सा होगा हॉट स्पॉट? क्या होगा जहां पर आपको लग रहा है कि भाई ये स्पीशीज, हम इन स्पीशीज के बारे में पढ़ सकते हैं, इनमें से कुछ स्पीशीज पर्टिकुलर एरिया में भी है, बाहर से भी आई हैं और इंडेंजर्ड भी हैं। हम्म, इसका आंसर होगा ए वाला। Which is not used for ex situ conservation. Ex situ मतलब बाहर लेकर आओ ऑर्गेनिज्म को उसके हैबिटेट से और बाहर कहीं और उसको हैबिटेट दो, तो ऐसा एक्स सीटू ये इंडिकेट नहीं करता है। भाई botanical garden can use, field gene seed bank can used. ठीक है, क्या एक शिफ्टिंग कल्टीवेशन बताता है आपको?
हम्म, क्या आपका, अगर आप कल्टीवेशन को शिफ्ट कर रहे हो, कल्टीवेशन को शिफ्ट कर रहे हो तो क्या वो एक एक्सीटू कंजर्वेशन है? नहीं है। An area is declared as hot spot when, ठीक है, कब हॉट स्पॉट कहलाता है एक area? It has more than 1500 or more endemic species and 75% of original habitat is lost. It has 1500 or more vertebrate species and 75% of its original is lost. It has more than 2000 species of plants and most of these species inhabiting the area are facing the risk of extinction. बताइए, हम्म, कब आप एक पर्टिकुलर एरिया को, कोई भी डाइवर्सिटी को हॉट स्पॉट डिक्लेयर करते हो? अगर आप इन नंबर्स पे देखोगे तो, हम्म, सिर्फ वर्टिब्रेट को ले नहीं सकते, सिर्फ आप प्लांट्स को ले नहीं सकते, ठीक है। हम्म, सिर्फ मोस्ट ऑफ द स्पीशीज सिर्फ इंडेंजर्ड थोड़ी होगी, हमें स्पीशीज भी देखनी है और कितना हैबिटेट लॉस्ट हो चुका है, पूरी डेफिनेशन देखेंगे तब हॉट स्पॉट डिक्लेयर करेंगे। Bhopal gas tragedy of 1984 took place because of methyl isocyanate reacted with, कल के क्विज में भी मिलता जुलता क्वेश्चन था। हम्म, 27 का सी तो हो ही नहीं सकता, ये तो हो ही नहीं सकता है, किसी भी हाल में नहीं हो सकता 27 का सी। ए होगा, यस ए होगा। बेटा क्रॉप स्टेट मैंने थ्योरी में पूरा पढ़ाया है, प्लीज आप रिकॉर्डेड लेक्चर्स देखिए, उसमें आपको पूरा पता चलेगा। हम्म, क्या होगा इसका? रिएक्टेड विथ वाटर, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, भोपाल गैस ट्रेजेडी पे हमेशा क्वेश्चन आता है। Montreal protocol was passed in, Montreal protocol was passed in, कौन से ईयर में पास हुआ था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल? 1985, 1986, अ, 1987 या फिर 1988। ईयर पे भी बहुत क्वेश्चंस आते हैं। हाँ मिल सकता है खुशी सिंह, मिल सकता है, चांसेस हैं मिलने के, बता दिया था मैंने पहले ही। हम्म, ठीक है, अब ये लास्ट क्वेश्चन है, last question, biomagnification of DDT causes decline in bird population by. क्योंकि मैं जो क्वेश्चन है वो सेट में करवा रही हूँ, इकोलॉजी में पहले ही बहुत पहले कवर करवा चुके, करवा चुकी थी, बायोटेक्नोलॉजी भी है, लेकिन मैं दोबारा रिवाइज करवा रही हूँ, इसलिए आज मैंने ये क्वेश्चंस को उठाया है। और ये जो बहुत बच्चे लेट आते हैं ना, ये गलती करते हैं, फिर ये रिकॉर्ड रिकॉर्डेड देखो, बट लाइव का अलग मजा है। तो आज इकोलॉजी के हो गए हैं, कल बायोटेक्नोलॉजी के, बायोटेक्नोलॉजी के मैं ज़्यादा क्वेश्चन कराऊंगी कल आपको, एटलीस्ट टिल 50 और मोर देन 50। देन हम लोगों ने जो पूरी रिप्रोडक्शन वाली यूनिट को कवर किया है उसमें सेपरेट सेपरेट क्वेश्चंस तो किए थे, लेकिन हमने मेगा टेस्ट नहीं लिया था, ठीक है, तो उसका टेस्ट होना बाकी है, ठीक है। तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, इसका क्या होगा? हम्म भाई बायोमैग्निफिकेशन डीडीटी क्या करेगा? उनकी एगशेल को थिन कर देगा, बिल्कुल। Premature breaking of eggshell, disturbance calcium, all of the above, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके, देखो ये जो बैच कोर्स है ना, ये जो बैच कोर्स है ये रोज रात में 8 बजे आता है, ठीक है। मैंने आपको एक, एक जैसे स्केड्यूल टाइप बता देती हूँ कि 4 बजे तो रोज शाम को Unacademy Learning App पर स्पेशल क्लास होती है। कौन से कोर्स के नाम से? NEET rank up topic based series and NEET rank up MCQ based series. Topic based series TBS और एमसीक्यूज बेस्ड सीरीज, ठीक है। 4 बजे। जब कभी कभार नहीं होती है मैं टेलीग्राम पे लिख देती हूँ कि नहीं है। इज इट क्लियर बच्चों? गेटिंग माय पॉइंट? और रोज रात में 8 बजे ये YouTube channel let's crack NEET UG पर क्या होता है, batch course for class 12 2021 2022, जिसमें हम लोगों ने इकोलॉजी कर लिया, क्वेश्चंस भी बहुत सारे कर लिए थे, क्विजेस ले लिए थे। आज मुझे था कि इकोलॉजी भूल ना जाए तो रिविजन कर लेते हैं। कल रात में 8 बजे, ये नीट के बच्चों के लिए 2 हैं। कभी कभार मुझे कोई इनोवेटिव सेशन देना रहता है, कोई स्ट्रेटेजी सेशन देना रहता है, कुछ डिफरेंट देना रहता है, तो उसका टाइम मैंने 3:30 पी एम रखा है, ठीक है। तो मे भी हो सकता है कि थोड़ा सा ये अगर 3:30 पी एम वाले sessions कंटिन्यू रहे, जैसे मैं सोच रही हूँ कल भी दूँ, तो फिर मैं जैसे अभी 3:30 दूंगी तो एकदम 4 बजे स्पेशल क्लास नहीं हो पाएगी, तो मे बी 4 बजे वाला टाइम मैं 5 बजे शिफ्ट कर दूँ। तो कभी कभार ऐसा हो जाता है, ठीक है। तो please stay on the Telegram, ठीक है, कि भाई टेलीग्राम पे मैम ने क्या लिखा है, मैम ने कितने बजे का टाइम लिखा है लिंक में। और जब आप लिंक जो ओपन करते हो ना यूट्यूब स्पेशल का, तो उसमें भी टाइमिंग आता है, अगर आप तबीयत से उसको लिंक को ओपन करके देखते होगे तो, ठीक है।
हम्म, हाँ, जो स्पेशल क्लास है वो Unacademy Learning App पर होती है, ठीक है। और ये जो 3:30 और 8 बजे वाला टाइम है ये यूट्यूब वाला है, Let's Crack NEET UG पर। अगर आपको मेरे प्लस के कोर्सेज लेने हैं, क्योंकि प्राइजेस अब बढ़ने वाले हैं, तो आप इसी ही प्राइस में ले लो, ठीक है। क्यों हाइकिंग वाले प्राइस पे जाना चाहते हो? तो neet ug का Subscription के लिए आपको मेरा ये कोड याद रखना है MB10, जो कि यूनिवर्सल है। मैं फाउंडेशन पर भी पढ़ाती हूँ, तो फाउंडेशन का अगर प्लस कोर्स लेना तो उस कैटेगरी में MB10 अप्लाई कर लो, neet में लेना है तो neet में MB10 अप्लाई कर लो, ठीक है। एंड आपको अगर अदर भी कोई कोर्स लेना जैसे यूपीएससी, बैंक पीओ, एसएससी, तब भी ये कोड यूनिवर्सल है, आप अप्लाई करोगे आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। तो मैं चारों क्लासेस को पढ़ा रही हूँ, foundation YouTube channel Let's Crack Foundation NTSE पे पढ़ाती हूँ, और ये तो हमारा चैनल Let's Crack NEET, दोनों ही चैनल गजब के हैं, ठीक है। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए ये लिंक है, ठीक है, या डायरेक्ट Meetu Bhawnani से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर अब मैंने थ्री थर्टी, थ्री थर्टी टेलीग्राम पे कोई सेशन आया कि 3:30 पर कोई सेशन है कोई अच्छा सा स्ट्रेटेजी वाला, क्योंकि काफी टाइम से नहीं दिया, तो फिर ये वाली क्लास मैं 5 बजे शिफ्ट कर दूंगी, ठीक है। तो stay tune with me on Telegram, और Subscription के लिए बेस्ट है यही टाइम, ले लो neet ug का Subscription. Okay, getting my point? तो अब हम लोग कल मिलते हैं। कल हम लोग, मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगी, होपफुली कल मैं 3:30 पी एम पे सेशन लूंगी, तो 3:30 पे लूंगी तो स्पेशल क्लास 5 बजे शिफ्ट कर दूंगी, ठीक है। और ये 3:30 का अगर चलता रहेगा तो फिर मैं एक ओवरऑल 5 बजे वाला, क्योंकि बीच में नहीं होते थे सेशन, तो मैं 4 बजे वाला टाइम फिक्स कर चुकी थी, पर वो थोड़ा बहुत वेरी करता है। अगर आपको थोड़े सेशंस बढ़ाने हैं तो टाइमिंग का तो थोड़ा गैप रखना ही पड़ेगा ना, कि मैं भी एक क्लास से फ्री होंगी फिर कुछ खाऊं पीऊँगी दूसरे क्लास में आऊँगी, क्योंकि एनर्जी नहीं रहेगी तो फिर क्या पढ़ाऊंगी। तो उस हिसाब से जैसे कल का जो स्केड्यूल है वो आज रात में टेलीग्राम पे डल जाता है विथ लिंक्स, ठीक है। अब जैसे कल रात वाला सेशन है या 3:30 बजे वाला सेशन है तो मैं उसका लिंक सुबह डाल दूंगी। Is it clear students? तो प्लीज सी टेलीग्राम, क्योंकि वहां पर फाउंडेशन के लिंक भी आते हैं और स्पेशल क्लासेस भी आती हैं। फाउंडेशन के लिए मॉर्निंग 9:30 ए एम पे सेशन आता है, ठीक है, 1 बजे वहां पर स्पेशल क्लास होती है। गेटिंग माय पॉइंट? आ रही मेरी बात समझ में? तो ये स्केड्यूल्स आप लोग टेलीग्राम पे देखो, बाकी एक फिक्स स्केड्यूल में हुआ तो मैं स्लाइड पे रोज ही आपको लिख दिया करूंगी, तो उससे मुझे भी बोलने की बार बार जरूरत नहीं पड़ेगी। You just take the screenshot and match it with the regular Telegram. Okay बच्चों, कभी कोई सेशन नहीं होता है तो मैं लिख देती हूँ कि नहीं है सेशन, तो परेशान होने की जरूरत नहीं कि मैम ने अगर एक दिन सेशन नहीं लिया तो वो दूसरे दिन भी नहीं लेगी। क्यों नहीं लूंगी, बिल्कुल लूंगी, ठीक है।
टेलीग्राम का लिंक ये रहा, टेलीग्राम का लिंक ये रहा। ठीक है बच्चों, चलिए कल मिलते हैं। टेलीग्राम पे डाल दूंगी थ्री थर्टी पी एम का सेशन, और थ्री थर्टी पी एम का हुआ तो फिर स्पेशल क्लास पाँच बजे हो जाएगी शाम को, एंड then हम लोग आठ बजे मिलेंगे। उसमें हम लोग बायोटेक्नोलॉजी के एटलीस्ट फिफ्टी क्वेश्चंस को कल करेंगे, फिफ्टी से ज़्यादा भी हो सकते हैं। ठीक है बच्चों, ओके, चलो बाय बाय।